नमस्कार सुजस बुलेटिन में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अश्वीनी सुरोही एक नजर हेडलाइन्स पर मुखमंतरी ने पाली में विपरजोय प्रभावित अक्षित्रों का किया हवाई सर्वे अधिकारियों को राहत और मुआवजे के दिये निर्देश अज में डिसकॉम के विपरजोय डिजास्टर मैनेजमेंट के हो रही तारीफ 24 घंटे अलर्ट रहकर किया शिकायतों का निराकरे रिकॉर्ड समय में पॉल और ट्रांस्पोर्मर की ये दुरुस प्रदेश के सभी सरकारी सीनियर सेकेंडरी स्कूलों में होगी करियर काउंसलिंग डायल फ्यूचर इनिशिटिव के तहरत पीचोज दिखाएंगे सुनहरे भविश्य की दहा मुख्यमंतरी श्री अशोग गहलोत ने बुधुहार को पाली जिले में विपरजोय चक्रवाच से प्रभावित अक्षेत्रों का हवाई सर्वे किया उन्होंने पाली सरकिट हाउस में प्रभावित लोगों से मुलाकात की मुख्यमंतरी ने सभी से आत्मियता से बात कर उनकी समस्याएं सुनी और अधिकारियों को तुरंत राहत पहुचाने और सर्वे करवा कर नियमानुसार मुआवजा दिलाने के नर्देश दिये प्रभावितों ने मुख्यमंतरी को अपने नुकसान के बारे में बताया साथ ही उन्होंने प्रशासन और पुलिस द्वारा किये गए राहत कारें की सरहाना की प्रभावित लोगों ने कहा कि पूर्व तयारियों से भी नुकसान कम हुआ है मुख्यमंत्री ने प्रभावितों से मिलने के बाद जिला कलेक्टर पुलिस अधीक शक उप्खंड अधिकारियों से वारता की, उन्होंने प्रशासन की टीम प्रयासों की तारीफ करते हुए सडक बिजली के पोल सहित चीजों की मरमत कराने के नर्देश दिये उन्होंने कहा कि SDRF, NDRF, नागरिक सुरक्षा के स्वम सेवकों आपदा मित्रों ने विपरीत परिस्थितियों में बचावकारे बहतरीन किये हैं जालोद में कोई साथ सित्र लोगों को बचाया वाँ लिए लिए पान निकिरे होए थे और सेंग्ड़ लोगों को राज दिलाएगे वाँ पर पाली में स्वम सेवकों अभी बचावक दो गंडे से देजराव जो लोग आरे मिलने के लिए मुखवंतरी ने कहा कि तूफान से निपटने में अधिकारियों के साथ आमजन ने भी अहम भूमिकाने भाई है सभी ने मिलकर इस आपदा का मुकाबला किया है अगर प्रदेश में भाईचारे का यही माहौल रहा तो 2030 तक राजस्थान देश का नंबर वन राज्यों की फेहरिस्थ में होगा यह जो साइकनों आया है साइकनों के अंदर भी भूमिकापॉल अच्छी निवाई अंग जनताने भी अधिकारियों ने करमचारियों ने सब ने अपना करता ही निवाया है यह माहौ रहा तो जो हम लोग सपना देशने हैं तो 2030 तक राजस्थान परत्रम सभी में नहीं आये देश के अंदर नंबर वन नहीं आये तो नंबर वन की सभी जितनी राजी आये हैं 245 हम भी उसके अंदर हों यह हमारी भावना होने चाहिए उसी रूप में सिक्षव में काम हो रहा है और स्वार्थ में हम नंबर वन देश के अंदर है जाये टू हेल्थ जो कानूल बना है देशने करनी बना हो है पचित लागा भीमा दिया हम लोगों ने एक से बढ़के एक योड़ना दिया बुख्यमंतरी ने कहा कि चक्रवात से नेपटने में सबने एहम भूमी का निभाई है लेकिन अब प्रभावितों को मुआफजा देना घरों को बनाना बिजली पोल और सडकों की मरमत सहित एहम काम है जोसे हमें मुस्तादी के साथ करना है मुख्यमंतरी ने बुधवार सुभे जालोर सरकेट हाउस में विपरजोय चक्रवात प्रभावितों और परिवादियों से मिलकर उनकी समस्याएं सुनी साथ ही तुरंत नस्तारण के लिए संबंधित विभागय अधिकारियों को नर्देशित किया उन्होंने क्षिती का आकलन कर प्रभावितों को हर संभव राहत पहुचाने के नर्देश दिये मुख्यमंत्री ने सरकित हाउस में कहा कि चक्रवात विपरजोय से प्रभावित लोगों को हर संभव नियमानुसार सहायता पहुचाए जाएगी कर दो थाएग समय के चाहिए हैं सुष्छा पहुचाए कंषिति नहीं राशनाहिए जाएग। सुब्सट्राइब शन्मर्टन की द्रम्हान के समय का गवी है। सब्सक्राइब जाना की करें नियुके रहना भीति है। आदी रात को अच्छा कांते हैं, जिला परशन, कलेक्टर, SP की देखरेग में, कमीशन भी आगा है, आईजी भी आगा है, पर रात को अपरे गणा बड़ी बात थी, और सुबह आर्मी भी लगे ही, तो आर्मी, सबने मिलकर के पूरे जिले में छोटे बड़ी इसको और किया है, तो इसको जार से नहीं होता हूं कि सब जगे काम बहुत एक्छे देंगे हुआ है, और फॉर्चिनेटली जो कलेक्टर, SP काम की विविटीची वो देरे-देरे कम हो गई, जालोर और बाहर भी आगा है, अब इना पैसे देरे जोटी है कि वो आराम से सब्सक्राइब कर रहा कि रात के रहे पहुचे है, विपरजोई चक्रवाती तूफान के दौरान अजमेर विद्यूत वित्रण निगम ने बिजली आपूर्ती के लिए हाई अलर्ट और कंट्रोल रूम्स के जरिये 24 घंटे सेवा का समाधान किया, चक्रवात की पूर्व जानकारी पर बहतर प्रबंधन करते हुए अजमेर डिसकॉम ने अपने हर उपखंड में उचत मात्रा में पोल, ट्रांसफोर्मर सहित, अन्य माटेरियल समय पर उपलब्ध करवाई, जिससे शतिग्रस्त हुई लाइनों, पोल और को ठीक कर समय बध तरीके से बिजली सप्लाई को सुचारू किया गया, प्रबंध निदेशक श्री एनस नर्वान ने बताया कि तूफान में अजमेर डिसकॉम के कुल 3420 पोल और 593 ट्रांसफोर्मर शतिग्रस्त हुए, इन्हें रिकॉर्ड समय में ठीक कर आपूर्ती स्थानों पर भी रहा, कहीं पर भी बुजली की आपूर्ती बाधित नहीं होने दी गई, महीं तूफान के कारण 10 जिलों में अजमेर डिसकॉम को कुल 9.13 करोड रुपे का नुकसान हुआ है प्रदेश के स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा नए शक्षनिक सत्र के आगाज के अवसर पर राज्य के सभी सरकारी सीनियर सेकेंडरी स्कूलों में दसवी कक्षा पास कर चुके विद्यार्थियों को आगामी कक्षाओं में विशय चयन का मार्ग दर्शन प्रदान करने के लिए करियर काउंसलिंग दी चाय की इसकूल शिक्षा विभाग ने इसके लिए डैल फ्यूचर यानि भविश की रहा इनिशेटिव के तहत आगामी 28 जून से 5 जुलाई तक सभी जिलों के राज के उच्च माध्यमिक विद्यालों में परामर्श कारिक्रम की रूप रेख शिक्षकों से संबाद भी करेंगे कोटा के राजीव गांधी नगर में रास्ट्रे विज्यान केंद्र और डिजिटल प्लैनेटोरियम की स्थापना की जाएगी इससे विद्यार्थी और आमजन विज्यान की भूमिका और खगोली घटनाओं के रहसे आकरशक मॉडल्स औ और एक्सपेरिमेंट्स के जरिये समझेंगे मुख्यमंतरी श्री अश्योग गहलोत ने केंद्र की स्थापना के लिए 7 करोड 40 लाक रुपे के विद्यप्रस्ताव को मंसूरी दी है केंद्र में विज्यान के कठिन सिधान्तू को सरलता से समझाने के लिए फन साइंस और थ विभिन खगोल्य ग्रहों की जानकारी उपलब्ध हो की विद्यार्थियों में विज्यान के प्रती रोचकता बढ़ाने के लिए विभिन प्रतियोगी ताएं भी आयोजित की जाएंगी एक और निगम उत्तर महापौर श्रीमती कुंती देवडा परिहार ने सभी से शाररिक मानसिक और आध्यात्मिक विकास के लिए योग को अपने दिन चरया में शामिल करते हुए जीवन शैली में सुधार करने का आवाहन किया लोगों ने बढ़ चड़ कर पूरे उत्सहा के साथ सामोहिक योगा अभ्यास कारिक्रम में भाग लिया सुधिस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकात तब तक के लिए नमस्कार